अब हम बात करें स्फीति अंतराल की। एक नज़र डालें कि क्या है स्फीति अंतराल तो यहाँ पर हम देखते हैं कि स्फीति अंतराल एक ऐसी स्थिति है जो कि किसी अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोज़गार संतुलन की स्थिति को बनाए रखने के लिए जितनी मांग की आवश्यकता होती है, जितनी मांग की ज़रूरत होती है और जितनी मांग वास्तव में उत्पन्न होती है, यानी कि जो अधिक मांग उत्पन्न होती है, दोनों के बीच का डिफरेंस है, दोनों के बीच का अंतर है, जिसे हम स्फीति अंतराल कहते हैं। बात करें अगर हम यहाँ पर स्फीति अंतराल को अगर एक सीधे सीधे शब्दों में परिभाषित करना चाहें तो ये होगा स्फीति अंतराल मांग के आधिक्य का एक कारण है या मांग के आधिक्य के कारण यह उत्पन्न होता है। और अच्छे से समझने के लिए आइए हम इसकी कुछ परिभाषाओं को देखें। एक यहाँ पर हम इसको परिभाषित कर सकते हैं जिसमें हम ये कह सकते हैं कि अतिरिक्त मांग को पूर्ण करने में वर्तमान प्रवाह पर अतिरिक्त दबाव पड़ता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि इससे कीमत में वृद्धि होती है और इस स्थिति में उत्पादन की वृद्धि नहीं होती, क्योंकि हमने पहले भी देखा कि उत्पादन के जितने साधन मैक्सिमम थे वो हम लगा चुके थे, क्योंकि पूर्ण रोज़गार की स्थिति को हम प्राप्त कर चुके थे। तो एक्सेस अब यहाँ पर हम कुछ नहीं लगा सकते। कुल मिलाकर ये कहा जाए कि उत्पादन मैक्सिमम जो किया जा सकता था वो किया जा चुका है। आ, मांग लेकिन फिर भी जो है वो बढ़ती जा रही है वस्तुओं की, तो दोनों के बीच की जो खाई है, अब ये जो स्थिति उत्पन्न हो रही है वो कहीं ना कहीं स्फीति अंतराल को जन्म देती है। और ये एक ऐसी कंडीशन है जबकि ऐसी स्थिति बन जाती है कि रोज़गार में फिर वृद्धि नहीं हो पाती, क्योंकि हमने देखा कि मैक्सिमम तो प्रोडक्शन के जो फाइव फैक्टर हैं, पाँच साधन है, भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन और साहस, सबको हमने जितना मैक्सिमम हम नियोजित कर सकते थे, जितना मैक्सिमम हम उनको यूज़ कर सकते थे वो हमने कर लिया, लेकिन फिर भी मांग बढ़ती जा रही है, अधिक मांग होती जा रही है, तो अब उत्पादन को बढ़ाया नहीं जा सकता है और यही कारण है कि उत्पादन के साधनों को भी नहीं लगाया जा सकता। तो उत्पादन के साधनों को नहीं लगाया जा सकता, यानी कि अब अतिरिक्त रोजगार भी किसी को प्रदान कर पाना संभव नहीं है। अब ये एक ऐसी स्थिति है जो कि जहाँ पर हमने पूर्ण रोजगार की स्थिति प्राप्त कर ली है। अब बात करें अगर हम इन परिभाषाओं और अर्थ के आधार पर सटीक कि स्फीति अंतराल क्या है, तो इससे हम एक निष्कर्ष ये निकाल पाते हैं कि वास्तव में स्फीति अंतराल मांग में आधिक्य की माप करता है। किससे आधिक्य? पूर्ति से। प्रोडक्शन के जितने फैक्टर्स थे सब हमने यूज़ कर लिया, टेक्निक्स सब हमने यूज़ कर ली, जितनी हम पूर्ति कर पा रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा स्पीड में मांग बढ़ रही है, मांग ज़्यादा हो रही है, तो दोनों के बीच का अब ये जो गैप आ रहा है वो कहलाता है स्फीति अंतराल। और संतुलन की स्थिति में जो उत्पादन है वो आय के लिए वास्तव में जितना आय हो पा रहा है उत्पत्ति के साधनों को, उनकी मांग जितनी होनी चाहिए और वास्तव में जितनी हो रही है, यानी जितनी उससे अधिक है, इन दोनों के डिफरेंस को भी हम स्फीति अंतराल के रूप में यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं, प्रदर्शित कर सकते हैं। कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि स्फीति अंतराल मांग आधिक्य और कीमत में जो वृद्धि है उन दोनों को वो प्रदर्शित करता है। और अधिक अच्छे से समझने के लिए आइए एक उदाहरण के द्वारा और ग्राफ के द्वारा स्फीति अंतराल को समझते हैं।
पहला, चालू कीमतों पर सकल राष्ट्रीय आय 25 करोड़ रुपए। दूसरा, कर 6 करोड़ रुपए। तीसरा, प्रयोज्य आय 19 करोड़ रुपए। चौथा, स्फीति पूर्व कीमतों पर जीएनपी 20 करोड़ रुपए। पांचवा, सरकारी व्यय 8 करोड़ रुपए। छठवां, स्फीति पूर्व कीमतों पर उपभोग के लिए उपलब्ध उत्पादन 12 करोड़ रुपए। यहाँ पर स्फीति अंतराल जैसे कि हमने परिभाषा में और इसके अर्थ में देखा, थर्ड और सिक्स्थ को अगर हम माइनस कर लेते हैं, दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं, तो वो स्फीति अंतराल कहलाएगा। यानी कि प्रयोज्य आय जो कि 19 करोड़ है, उसमें से हम स्फीति पूर्व कीमतों पर उपभोग के लिए जो उपलब्ध उत्पादन है, जितना हम सप्लाई कर सकते हैं, उसको अगर हम माइनस कर देते हैं 12 करोड़ को, तो जो स्फीति अंतराल आएगा वो हमको यहाँ पर 7 करोड़ मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वास्तव में ये जो 19 करोड़ रुपए की समस्त प्रयोज्य आय है, ये कम नहीं की जा सकती है, लेकिन इसका कुछ भाग बचाया जा सकता है, बचा लिया जाता है। अब मान लीजिए कि इसका 20 प्रतिशत हम 19 करोड़ का 20 प्रतिशत यानी कि 3.80 करोड़ अगर हम बचा लेते हैं, तो 12 करोड़ रुपए की वस्तुओं की मांग उत्पन्न करने के लिए हम ये मान सकते हैं कि हम 15.20 करोड़ रुपए यानी कि 19 माइनस थ्री करोड़, 15.20 करोड़ हम बचा लेंगे। इस प्रकार ये जो वास्तविक स्फीति अंतराल हम यहाँ पर देख रहे हैं 7 करोड़ रुपए, इसकी बजाय ये 3.20 करोड़ हो जाएगा। यानी कि हम देख रहे हैं यहाँ पे कि इस अंतराल को हम कम कर सकते हैं। तो ये जो अंतराल है ये पूर्ण रोजगार स्तर पर अतिरिक्त मांग या अत्यधिक मांग कहलाएगा। इसे हम एक रेखा चित्र के द्वारा इस प्रकार स्पष्ट कर सकते हैं। इस रेखा चित्र में हम देख रहे हैं कि प्रारंभ में जो कुल मांग है ए डी जिसे हम प्रदर्शित कर रहे हैं, एवं कुल पूर्ति जिसे हम ए एस वक्र से प्रदर्शित कर रहे हैं, ये एक दूसरे को ई बिंदु पर काटते हैं। इसके अनुसार हम ये कह सकते हैं कि इस अर्थव्यवस्था में ओ एम पूर्ण रोजगार आय स्तर पर संतुलन है और पूर्ण रोजगार के ओ एम आय स्तर को प्राप्त करने के लिए हमको ई एम कुल मांग की आवश्यकता होती है। और यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ वर्तमान कुल मांग इतनी ही है। इस ओ एम आय स्तर पर कुल मांग और कुल पूर्ति दोनों ही ई एम के बराबर है, जैसे कि हम इस रेखा चित्र में देख पा रहे हैं।
अब अगर कुल मांग के बढ़ जाने से कुल मांग वक्र ऊपर की ओर खिसकता है, यानी कि ऊपर की ओर खिसक कर ए डी वन हो जाता है तो वर्तमान कुल मांग जो है वो एन एम हो जाएगी। यानी इस ग्राफ से स्पष्ट हो रहा है कि पूर्ण रोज़गार आय स्तर के लिए ई एम कुल मांग की ही आवश्यकता थी, लेकिन वर्तमान कुल मांग बढ़कर एन एम हो गई। अब इस प्रकार जो पूर्ण रोज़गार की आय के लिए जितनी कुल मांग की आवश्यकता थी, उसकी तुलना में वर्तमान कुल मांग जो है वो एन ई, यानी कि एन एम में से अगर हम माइनस कर देते हैं ई एम के क्षेत्र को तो एन ई हमको यहाँ पर प्राप्त होता है, उसके बराबर ये बढ़ गई। तो ये कहा जा सकता है कि ये बढ़ी हुई मांग ही अत्यधिक मांग है और ये बढ़ी हुई मांग कीमत वृद्धि को जन्म देगी। इसे ही हम स्फीति अंतराल भी कहते हैं।
तो हमने देखा कि स्फीति अंतराल किस प्रकार मांग में कहाँ पर अंतर है वास्तविक और कितनी होनी चाहिए, दोनों के डिफरेंस को कैसे डिफाइन करता है, उसको हमने एक एग्जाम्पल और ग्राफ के द्वारा अच्छे से समझने का प्रयास किया। अब हम बात करें कि ऐसा होता क्यों है, क्यों ऐसी कंडीशन उत्पन्न होती है कि इतना अधिक उत्पादन के साधनों को लगाने के बाद भी, इतनी टेक्निक लगाने के बाद भी उतना प्रोडक्शन नहीं हो पाता है, उतनी पूर्ति नहीं कर पाते हैं जितनी की मांग होती है। या दूसरे शब्दों में कहा जाए कि अधिक की मांग या अतिरेक मांग का कारण क्या है? तो सबसे पहला कारण इसका यह है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि होती है, लेकिन उत्पादन की मात्रा में वृद्धि नहीं होती। मुद्रा की मात्रा में वृद्धि होना यानी कि हमने मौद्रिक नीतियों के अंतर्गत पढ़ा कि किस प्रकार मुद्रा की मात्रा में वृद्धि हो जाती है। कई बार लोगों के पास आय ज़्यादा हो जाती है, वो उपभोग करना चाहते हैं, उपभोग की शक्तियाँ या क्रय शक्ति कहा जाए तो उनकी बढ़ जाती है, लेकिन प्रोडक्शन उस लेवल पे या उस अनुपात में नहीं हो पाता है, नहीं बढ़ पाता है। तो ये जो स्थिति है वो आधिक्य मांग को उत्पन्न कर देती है। दूसरी एक कंडीशन ये हो सकती है कि लोगों की आय में वृद्धि हो जाती है, किसी भी कारण से लोगों की आय में वृद्धि हो जाती है, उत्पादन बढ़ता है या उत्पादन के जो अलग-अलग इकाइयाँ होती है वो बढ़ती है। एक ही तरह की एक या दो इकाई पहले काम कर रही थी एक ही तरह के वस्तु के निर्माण की, तो अब बाजार में उसकी कई इकाइयाँ आ गई, बहुत सारे उद्योग उस तरह के लग गए और ऐसे बहुत से कारण हो सकते हैं जिसके कारण उत्पादन कई बार बहुत अधिक बढ़ जाता है, लेकिन डिमांड उतनी नहीं हो पाती जितना प्रोडक्शन होता है। तो यहाँ पर भी एक्सेस डिमांड यानी अतिरिक्त मांग की समस्या उत्पन्न होती है। तीसरी एक कंडीशन ये हो सकती है कि हमने देखा कि अब जो सरकारें हैं वो घाटे का बजट बनाती है। हालाँकि एक तरीके से देखा जाए तो वो अच्छा होता है जनता के लिए, इसलिए कि सरकार मैक्सिमम जो उसकी आय है वो जनता के व्यवस्था में जनता के को कुछ एक्स्ट्रा सुविधाएँ उपलब्ध कराने में लगा देती है और खुद भले घाटे में रहे लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा पैसा वो जनता की सेवा पे खर्च कर देती है। यहाँ पर एक ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है जब लोगों को बहुत ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उनके पास सेविंग्स हो जाती है, उनके पास पैसे बच जाते हैं और वो उस बचे हुए पैसे को फिर खर्च करना चाहते हैं और खर्च जब करना चाहते हैं यानी कि उपभोग करना चाहते हैं तो फिर वो बहुत ज़्यादा वस्तुओं की मांग करते हैं। तो ये भी एक ऐसी समस्या हो जाती है कि घाटे का बजट बनाना चाहती है सरकारें, हालाँकि जनता के लिए भी अच्छा होता है, लेकिन कई बार ये आधिक्य मांग की स्थिति को जन्म देने का कारण बन जाता है। ऐसे ही अगर हम देखें तो वस्तुओं का जब हम विदेशों विदेशों में निर्यात करते हैं अतिरिक्त थोड़ी सी राशि प्राप्त करने के लिए, क्योंकि हम जिस वस्तु का प्रोडक्शन करते हैं अपने देश में जिस मूल्य पर उसको हम बेचते हैं उससे कहीं ज़्यादा मूल्य पर हम उसको विदेशों में बेच सकते हैं, यानी कि निर्यात कर सकते हैं। तो थोड़ा अतिरिक्त लाभ प्राप्त करने के लिए हम अपने देश में जो जिन वस्तुओं का उत्पादन हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, उनका हम निर्यात कर देते हैं। तो ऐसी एक कंडीशन बन जाती है कि यहाँ के अपने देश के लोगों के उत्पा के लिए पूर्ति के लिए वो उत्पादन पूरा नहीं हो पाता है, यानी आपूर्ति रुक जाती है। तो इस कंडीशन में मांग अगर पहले जैसे पर्याप्त भी बनी रहती है, बढ़ती नहीं है, तो भी आधिक्य मांग की स्थिति में मार्केट आ जाता है। तो अपने मतलब घरेलू वस्तुओं का जो प्रोडक्शन है उसका निर्यात कर देना भी अतिरेक मांग की समस्या को जन्म देता है। आ, अगर इस पूरे कारण को कीन्स के दृष्टिकोण से देखें, प्रोफेसर कीन्स ने क्या कहा है कि क्या वो स्थितियाँ होती है, क्या आ, कारण होते हैं, तो आइए कीन्स के विचारधारा पर एक नज़र डालें।
प्रोफेसर केन्स के अनुसार मुद्रा की मात्रा में वृद्धि हुए बिना भी अत्यधिक मांग के कारण मांग प्रेरित मुद्रास्फीति उत्पन्न हो सकती है। यह उस समय होता है जबकि पूंजी की सीमांत उत्पादकता में वृद्धि होती है अथवा उपभोक्ता की सीमांत उपभोग की प्रवृत्ति में वृद्धि होती है। इसके कारण विनियोग व्यय में वृद्धि होती है और परिणाम स्वरूप मांग में अपेक्षाकृत अधिक वृद्धि होती है। परंतु पूर्ण रोज़गार बिंदु के बाद उत्पादन में वृद्धि न होने के कारण मूल्य स्तर में वृद्धि होती है।
अब अगर हम बात करें कि यहाँ पर अत्यधिक मांग का प्रभाव क्या पड़ता है, तो हम सबसे पहले देखते हैं कि इसका जो प्रभाव है ये एक साथ हम इसका मूल्यांकन, एक साथ हम इसका आकलन नहीं कर पाते, बल्कि बाजार की जो अलग-अलग गतिविधियाँ होती हैं उन पर इसका अलग-अलग तरीका तरह का प्रभाव पड़ता है। तो उसके आधार पर अगर हम देखें तो सबसे पहले देखने को मिलता है कि अत्यधिक मांग का उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो मांग क्योंकि अत्यधिक हो गई, बहुत ज़्यादा हो गई, तो ऐसे कंडीशन में उत्पादन में क्या होगा?
एक तो सबसे पहली बात कि उत्पादक की ये ज़िम्मेदारी हो जाएगी कि वो और अधिक वस्तु का उत्पादन करे, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा वस्तु का उत्पादन करे, इतनी वस्तु का उत्पादन करे कि मांग को पूर्ति के बराबर लाया जा सके, यानी आपूर्ति की जा सके। दूसरा हम कह सकते हैं कि ऐसी कंडीशन में जो उत्पादक होता है वो उत्पादन के साधनों का कुशलतम प्रयोग करना चाहता है या करना पड़ता है उसको, ताकि वो उत्पादन के साधनों का अधिक से अधिक कुशलतम प्रयोग करके मांग को पूर्ति के अनुरूप ला सके। हो सकता है कि श्रमिक उसके पास थे लेकिन वो सभी को नियोजित ना किया हो। हो सकता है कि भूमि उसके पास एक्सेस थी लेकिन पूरी भूमि का वो प्रयोग ना कर रहा हो। हो सकता है कि संगठनकर्ताओं की संख्या पर्याप्त थी लेकिन फिर भी उन सबका वो प्रयोग ना कर रहा हो, उन सबको वो नियोजित ना कर रहा हो व्यापार में। तो ऐसी कंडीशन में उसको पूर्ति के बराबर मांग को लाने के लिए उत्पादन के जितने भी साधन हैं सब का वो जितना अधिकतम उपयोग, जितना कुशलतम उपयोग कर सकता था, अब उसको करना पड़ेगा। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह भी देखी जाती है कि उत्पादन क्षमता का विस्तार भी किया जा सकता है, यानी उसके पास आ, आ, उस समय, उस वर्तमान में, उस स्थिति में जितनी उत्पादन क्षमता थी, यानी उत्पादन के जितने साधन थे, ज़रूरत पड़ने पर उनमें विस्तार भी करना पड़ता है, यानी भूमि का जो क्षेत्र है उसको बढ़ाया भी जा सकता है, पूंजी को भी बढ़ाया जा सकता है, श्रमिकों की संख्या में वृद्धि की जा सकती है, संगठनकर्ताओं की संख्या में वृद्धि की जा सकती है, तो कुछ भी करे, कुल मिलाकर उत्पादन क्षमता के विस्तार की जरूरत यहाँ पर पड़ती है। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ ये भी देखने को मिलती है कि ऐसी कंडीशन में जब वस्तु की मांग अचानक से बढ़ जाती है तो उस वस्तु से संबंधित नए उद्योग भी स्थापित होने लगते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि कोरोना काल में किस प्रकार अचानक मास्क, सैनिटाइजर और इस तरह के से जो सुरक्षा के लिए जो ज़रूरी जो साधन है उनकी अचानक से मांग बढ़ गई और ऐसी कंडीशन में कई ऐसी कंपनियाँ आ गई जो पहले इस तरह की चीज़ों का, सैनिटाइज़र का, मास्क का और इन तरह की इस तरह की दवाइयों का प्रोडक्शन नहीं करती थी और अचानक से उन्होंने इन सब चीज़ों का प्रोडक्शन करना शुरू कर दिया। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि मांग अगर अत्यधिक हो जाती है तो हो सकता है कि बहुत सारे नए उद्योगों की स्थापना भी हो। और साथ ही साथ जब मांग को बढ़ाना है, उत्पादन के साधनों को भी लगा दिया, जितने साधन थे सबको लगा दिया, सारी पूंजी लगा दी, आ, सारी भूमि लगा दी, सभी साधन पर्याप्त जितने थे सबको लगा दिया, फिर भी मांग अगर नहीं बढ़ती तो कई बार नए आविष्कार हो जाते हैं, नई टेक्निक का यूज़ करना पड़ता है। तो कहीं ना कहीं मांग का बढ़ जाना एक तरह से उद्योग के क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा भी माना जा सकता है।
दूसरा इसका जो प्रभाव पड़ता है वो है अत्यधिक मांग का रोजगार पर प्रभाव। अब क्योंकि हमने बात कही कि उत्पादन बढ़ाना है, उत्पादन के साधनों को ज़्यादा से ज़्यादा नियोजित करना है, तो जब उत्पादन के साधन ज़्यादा से ज़्यादा नियोजित होंगे तो जाहिर सी बात है कि लोगों की आवश्यकता पड़ेगी। श्रमिकों की संख्या को बढ़ाना है, संगठनकर्ताओं की संख्या को बढ़ाना है, तो जाहिर सी बात है ज़्यादा श्रमिक लगेंगे, ज़्यादा संगठनकर्ता लगेंगे, कुल मिलाकर लोगों को रोजगार के अच्छे अवसर प्राप्त हो पाएंगे। तो जब ऐसी परिस्थिति आएगी तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि दो तरह की परिस्थिति हमको देखने को मिलेगी। एक तो ये कि जब अधिक से अधिक श्रमिकों को पूर्ण रोजगार की स्थिति में कार्य करने के लिए जब लाया जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा श्रमिकों की जब मांग बढ़ेगी, तो एक हो सकता है ऐसी स्थिति उत्पन्न हो कि श्रमिकों की मांग इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि श्रमिकों की ही पूर्ति नहीं हो पा रही है, और ऐसे कंडीशन में श्रमिकों का जो मूल्य होगा, उनकी जो कीमत होगी, उनको मिलने वाला जो पारिश्रमिक होगा वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित होगा, यानी कि वो भी बढ़ेगा, यानी श्रमिकों को और ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। और दूसरी कंडीशन में जब सामान्य तौर पर पूर्ति के बराबर मांग को लाने का प्रयास किया जाता है तो एक ऐसी स्थिति बनेगी जिसमें कि लोगों को यानी अल्प रोजगार की जो स्थिति है वो बनेगी, जो बिल्कुल भी जिनके पास रोजगार नहीं था, एक बड़ा जो वर्ग था बेरोजगार लोगों का, वहाँ पर कहीं ना कहीं सुधार आएगा, यानी कि रोजगार की ठीक-ठाक स्थिति बनेगी। तीसरा, अगर हम इसके प्रभाव की बात करें तो हम देखते हैं कि अत्यधिक मांग का कीमत पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो एक तो जैसे कि हमने अभी तक पिछले कई अध्यायों में पढ़ा कि भाई अगर मांग बढ़ेगी तो पूर्ति कम होगी, ये तो जाहिर सी बात है, लेकिन ये एक ऐसी कंडीशन बन जाती है जब वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाती है। आपने बाजार में देखा होगा, अपनी आवश्यकताओं की वस्तुओं के संबंध में भी आपने देखा होगा कि किस प्रकार जब किसी वस्तु की विशेष मौसम में, सीज़न में मांग बढ़ती है तो कैसे उनकी कीमतें भी अचानक से बढ़ जाती हैं। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह भी देखने को मिलती है कि अगर अर्थव्यवस्था इस स्थिति में है कि उत्पादन को बढ़ाकर अगर मांग को पूर्ति के बराबर लाया जा सकता है तो ये एक ऐसी कंडीशन बनेगी जब मूल्य में बहुत ज़्यादा वृद्धि नहीं होगी, क्योंकि उत्पादक जो है वो उत्पादन के साधनों की अतिरिक्त इकाइयों का प्रयोग करेगा और उत्पादन बहुत आसानी से वो कर लेगा। हालांकि मांग अगर बढ़ी है तो मांग को देखते हुए वो थोड़ा सा लाभ तो कमाना चाहेगा, यानी कि मूल्य वृद्धि कहीं ना कहीं तो होगी। लेकिन तीसरी एक कंडीशन यहाँ बनती है जब अर्थव्यवस्था इस स्थिति में हो कि उत्पादन को और अधिक नहीं बढ़ाया जा सकता, साधन भी जितने थे सब लगा लिए, टेक्निक भी जितनी थी सब लगा लिए, लेकिन अब उत्पादन इससे ज़्यादा नहीं बढ़ सकता और ऐसी कंडीशन में भी मांग जो है वो रुक नहीं रही है, सतत बढ़ी हुई है। तो ऐसी कंडीशन में जाहिर सी बात है कि उत्पादक को वस्तुओं के मूल्य में बहुत अधिक वृद्धि करनी पड़ेगी ताकि मांग को कहीं किसी हद तक कंट्रोल किया जा सके।
अब कारण को हमने देखा कि कौन-कौन से ऐसे कारण होती है, कौन-कौन सी ऐसी स्थितियाँ बनती है जिनके कारण अत्यधिक मांग की समस्या उत्पन्न होती है। अब ये जो अत्यधिक मांग की समस्या उत्पन्न हो गई है, इसको कहीं ना कहीं बैलेंस करना, नियंत्रित करना आवश्यक होता है। तो कौन-कौन से ऐसे उपाय होते हैं जिससे इस समस्या को नियंत्रित किया जा सके, ठीक किया जा सके, इस पर हम एक नज़र डालें। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस अत्यधिक मांग की समस्या को ठीक करने के लिए हम तीन बिंदुओं पर जा सकते हैं, तीन तरीके अपना सकते हैं, जिसमें हम सबसे पहले देखते हैं मौद्रिक उपाय, दूसरा हम देखते हैं राजकोषीय उपाय और तीसरा हम देखते हैं इसके अलावा कुछ अन्य उपाय। तो बात करें अगर हम मौद्रिक उपाय की, तो वास्तव में ये उन मौद्रिक नीतियों के अंतर्गत ही आता है जिसमें हम मुद्रा से संबंधित जो बातें होती है, यानी कि यहाँ पर हम देखते हैं कि मुद्रा की पूर्ति क्या है, मुद्रा की मांग कितनी है, लागत कितनी है, साख की उपलब्धता कितनी है। हमने पिछले अध्याय में काफ़ी विस्तार से पढ़ा मौद्रिक नीतियों के बारे में। तो उन्हीं नीतियों को के अंतर्गत हम मौद्रिक उपाय कर सकते हैं, मुद्रा से संबंधित कुछ उपाय कर सकते हैं और अत्यधिक मांग को काफ़ी हद तक नियंत्रित कर सकते हैं। हमने देखा था कि आरबीआई बहुत सारे आ, ऐसे नियंत्रण स्थापित करती है मुद्रा के संबंध में, मौद्रिक नीतियों के संबंध में, जिससे देश में हमेशा मुद्रा की जो व्यवस्था है आ, इसे नियंत्रित करके रखा जा सके। मुद्रा प्रसार, मुद्रा संकुचन के बारे में भी पिछले अध्याय में हमने काफ़ी विस्तार से पढ़ा था। तो इन्हीं सबको दृष्टिगत रखते हुए एक काम ये किया जा सकता है कि आरबीआई जो है वो मौद्रिक नीतियों पर अपनी नीतियों को कुछ इस तरह से नियंत्रित करके रखे कि मुद्रा संबंधी नीतियों के कारण जो अतिरिक्त मांग की समस्या उत्पन्न हो रही है, कम से कम उसको ठीक किया जा सके। और इसके अंतर्गत सबसे पहला जो बिंदु आता है वो है कि मुद्रा निर्गमन संबंधी नियम को कठोर बनाया जा सकता है। हमने देखा कि किस प्रकार रिजर्व बैंक जो है वो समय समय पर मुद्रा निर्गमन के संबंध में एक महत्वपूर्ण निर्णय लेती है। तो इसी को दृष्टिगत रखते हुए हम कह सकते हैं कि कम से कम वो अपने नियमों को इतना कठोर बनाए कि अतिरिक्त मुद्रा की जो स्थिति है वो उत्पन्न ना होने पाए और ये जो स्थिति है काफ़ी हद तक इससे अतिरिक्त मांग की समस्या को नियंत्रित किया जा सकेगा। दूसरा एक काम ये किया जा सकता है कि पुरानी मुद्रा वापस लेकर, बहुत आसान तो नहीं है लेकिन कई बार ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न होती है जब अत्यधिक मांग को बहुत साधारण से जो ट्रिक होते हैं, बहुत साधारण से जो हथियार होते हैं कंट्रोल करने के, उनसे नहीं किया जा सकता है। तो ऐसी कंडीशन आती है कि आरबीआई को जो पुरानी मुद्रा अभी जो प्रचलन में है उसको रोक कर या उसको समाप्त करके नई मुद्रा का निर्गमन करना पड़ता है। ये हथियार काम आता है उस समय अत्यधिक मांग को कंट्रोल करने के लिए। बात करें अगर हम प्रैक्टिकली इसको व्यवहार में लाने की, तो हमने देखा कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद सन 1924 में जर्मनी ने ये काम किया था और लगभग उस समय उसने अपनी 10 खरब मुद्राओं को समाप्त करके उसके बदले में नई मुद्रा उसने जारी की थी। तो जब कोई भी ट्रिक काम नहीं आता है तो ये भी नया काम किया जा सकता है कि पुरानी मुद्रा को समाप्त करके फिर नई मुद्रा का प्रचलन लाया जाए। मौद्रिक जो नीतियां हैं, मौद्रिक जो उपाय हैं, उसी में तीसरा एक महत्वपूर्ण काम जो किया जा सकता है वो है साख पर नियंत्रण स्थापित करके, यानी कि साख की स्थिति को कम करके। आ, हमने देखा केंद्रीय बैंक संबंधित अध्यायों में कि किस प्रकार जो व्यापारिक बैंक है वो केंद्रीय बैंक उनको जो पैसे देती है केंद्रीय बैंक से जो वो ऋण लेते हैं वो किस कार्य के लिए लेते हैं ताकि वो जनता को वो ऋण दे सके। अब अगर जो व्यापारिक बैंक है वो केंद्रीय बैंक से कम दर पर ऋण लेते हैं तो वो ज़ाहिर सी बात है कि फिर वो पब्लिक को भी कम ब्याज दर पर ऋण देंगे। और अगर ब्याज की दर अगर कम रहेगी तो ज़ाहिर सी बात है कि ऋण, लोन की जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा रहेगी, लोग बहुत आसानी से लोन ले लेंगे। अब ये ऐसी कंडीशन बन जाएगी कि लोगों के पास, लोगों के हाथ में अच्छी खासी क्रय शक्ति आ जाएगी, फिर वो ज़्यादा वस्तुओं की डिमांड करेंगे और फिर अधिक के यानी अतिरेक मांग की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो यहाँ पर इसको कंट्रोल कर लिया जाए। आरबीआई जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है लोन का, ऋण का, उसको अगर बढ़ा दे तो व्यापारिक बैंक है वो बढ़ी हुई दर पर ऋण लेंगे, जनता को वो बढ़ी हुई दर पर ऋण देंगे। और जब लोन का इंटरेस्ट, ब्याज की जब दर बढ़ी हुई रहती है तो लोग कोशिश करते हैं कि वो ऋण ना ले, ऋण लेने से बचने का प्रयास करते हैं। ऐसे कंडीशन में उनके हाथ में बहुत ज़्यादा क्रय शक्ति नहीं आ पाती और बहुत अधिक वस्तुओं की डिमांड वो मांग वो नहीं कर पाते। काफ़ी हद तक इस टेक्निक के द्वारा अतिरेक मांग की समस्या को कंट्रोल किया जा सकता है। इसी तरह एक काम ये भी किया जा सकता है बैंकों के द्वारा कि वो अपनी सिक्योरिटीज़ को बेचे, प्रतिभूतियों को बेचे। लोग उन सिक्योरिटीज़ को अगर खरीदते हैं, जनता अगर उनको खरीदती है तो जनता के पास जो आय है, जो धन है, उसका एक बड़ा हिस्सा बैंक के पास आ जाएगा, सरकार के पास आ जाएगा। तो इससे भी उनके पास जो क्रय शक्ति है वो कम हो जाएगी, उसको कंट्रोल किया जा सकेगा, जिससे वो अधिक वस्तुओं की मांग नहीं कर पाएंगे।
इसी के अंतर्गत एक काम ये भी किया जा सकता है कि जैसे कि हमने देखा था कि आरबीआई जो है वो अन्य जो बैंक होते हैं उनसे उनकी कुल जमा राशि का एक निश्चित भाग जमा कोष या नगद कोष के बारे में हमने पढ़ा था, तो नगद कोष के रूप में अपने पास मंगवा लेती है, अपने पास रख लेती है। हमने बहुत अच्छे से पिछले कुछ अध्यायों में जाना था कि कैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, कैसे परसेंटेज होते हैं, कितना परसेंट आरबीआई अपने पास रखती है, कितना उनके पास रहने देती है, बहुत डिटेल में हमने इसको जाना था। तो यहाँ पर ये एक ट्रिक अपनाई जा सकती है कि रिजर्व बैंक जो है वो इन सभी जो बैंक है इनका एक नगद कोष का जो हिस्सा है उसको बढ़ा दे, ज़्यादा से ज़्यादा धन वो अपने पास रख ले। तो ऐसी कंडीशन में एक तो वो लोन दे नहीं पाएंगे, आसानी से जनता तक क्रय शक्ति उनकी पहुंच नहीं पाएगी, मुद्रा जनता तक पहुंच नहीं पाएगी। तो यहाँ ये ट्रिक अपनाकर भी काफ़ी हद तक मांग को कंट्रोल में लाया जा सकता है। इसी तरह दूसरा जो उपाय है जिसे हम कहते हैं राजकोषीय उपाय। राजकोष यानी राज्य का, देश का जो खजाना होता है उसमें जितनी धन संपत्तियां हैं उसको कैसे कंट्रोल करना है, कितना वहाँ पर कहाँ कहाँ से पैसा आएगा, किन किन मदों पर सरकार खर्च करेगी, ये सारी जो नीतियाँ होती हैं वो राजकोषीय नीतियाँ होती हैं और इन्हीं नीतियों को कंट्रोल करते हुए जो उपाय अपनाया जाएगा यहाँ पर एक्सेस डिमांड डिमांड को कंट्रोल करने के लिए, वो ही राजकोषीय उपाय के अंतर्गत आएगा। तो इसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं? इसमें हम सबसे पहला काम ये कर सकते हैं कि बचत का बजट हम बनाएं। एक तो जब सरकार सरकारें जो होती है वो घाटे का बजट बनाती है तो हमने देखा कि जनता के लिए वो काफ़ी अच्छा फ़ायदेमंद होता है। सरकार भी अपने आप को गौरवान्वित महसूस करती है जब वो घाटे का बजट बनाती है। ये शो करना चाहती है कि हमने जनता के उत्थान के लिए काफ़ी अच्छा कार्य किया है, लेकिन कहीं ना कहीं ये अत्यधिक मांग की समस्या को जन्म देता है, जैसे कि हमने पहले देखा। अगर बचत का बजट बनाया जाता है तो इसका अर्थ ये हुआ कि सरकार अपनी आय का कम हिस्सा व्यय कर रही है, तो व्यय कौन करेगा फिर? जहां पर जरूरत पड़ेगी जनता खुद व्यय करेगी, यानी कि उसकी जो वस्तुओं के लिए, उपभोग के लिए जो क्रय शक्ति है वो ऑटोमेटिक ही कंट्रोल हो जाएगी, कम हो जाएगी और यहाँ पर अतिरिक्त मांग की समस्या को भी हल किया जा सकता है। दूसरा एक उपाय राजकोषीय उपाय के अंतर्गत ये किया जा सकता है कि ऋण प्राप्ति संबंधी योजनाएं बनाई जाए, यानी कि आ, सरकार जो है, सरकारी बैंक जो है वो ऋण पत्र जारी करे।
और लोगों को, जनता को प्रोत्साहित करें कि वो ऋण दे सरकार को। तो उनके पास, जनता के पास जो जमा राशि है, जो पैसा है, वो ऋण के रूप में वो सरकार को दे देंगे। आय या क्रय की जो शक्ति है वो ज़्यादा से ज़्यादा सरकार के पास आ जाएगी। कहाँ से आ जाएगी? जनता से। एक लाभ जनता को ये होगा कि उस पर उनको ब्याज प्राप्त होगा, लाभांश प्राप्त होगा। तो ऐसी कंडीशन में दोनों चीज़ें बहुत अच्छी हो जाएंगी कि सरकार के पास एक तो आय भी आ जाएगी और दूसरा जनता के पास जो अतिरिक्त आय है उसका सदुपयोग हो हो पाएगा। और जिस समस्या से हम बचना चाह रहे हैं, अतिरिक्त मांग, उस समस्या को भी, क्योंकि लोगों के पास क्रय शक्ति कम हो जाएगी तो अतिरिक्त मांग की स्थिति उत्पन्न हो पाएगी, तो इस समस्या से भी काफ़ी निजात पाया जा सकेगा। तीसरा एक उपाय ये किया जा सकता है कि सार्वजनिक व्यय पर नियंत्रण। बहुत ज़्यादा जो देश हित के लिए बहुत ज़्यादा जो विकास के जो कार्य किए जा रहे हैं उन पर थोड़ा सा लगाम लगाया जा सकता है। जहाँ पर ज़रूरत नहीं है वहाँ पर खर्चों को रोका जा सकता है या कुछ समय के लिए स्थगित किया जा सकता है या जितना अधिक हो सके उनको नियंत्रित किया जा सकता है। जैसे हम देखते हैं कि सड़क बनाना, बांध बनाना, इन सब ये जो कार्य हैं ये हमेशा चलते रहते हैं। सरकारी जो भवन है, चाहे वो विद्यालय के लिए हो, अस्पताल के लिए हो या अन्य सरकारी कार्यालय, ये लगातार इनका निर्माण होता रहता है। तो इन पर कहीं कुछ हद तक कंट्रोल किया जा सके, कुछ हद तक जो इन पर होने वाला व्यय है उसको नियंत्रित किया जा सके, ये भी एक ट्रिक अपनाई जा सकती है। एक चौथा यहाँ पर ये एक चौथा काम यहाँ पर ये भी किया जा सकता है कि लोगों को की बचत को प्रोत्साहित करना चाहिए, यानी उनकी उनको प्रोत्साहित करना चाहिए जनता को कि वो बचत करें, यानी कि पैसे को बचाएं, कहीं अच्छी जगह इन्वेस्ट करें। हमने पहले भी देखा था कि एक व्यक्ति के पास जो आय होती है उसको वो दो तरह से यूज़ करता है। एक भाग तो वो उपभोग में लगा देता है और दूसरा भाग जो बचता है उसको बचत यानी कि इन्वेस्टमेंट में लगा देता है, विनियोग में लगा देता है। लेकिन एक आधिक्य मांग जो है उसकी समस्या तब उत्पन्न होती है जब जनता की प्रवृत्ति विनियोग या बचत की कम होती है और उपभोग मांग की ज़्यादा होती है। विनियोग मांग की तरफ वो आकर्षित नहीं हो पाता है और ऐसी कंडीशन में वो अपनी पूरी की पूरी आय को उपभोग मांग में लगा देता है और यही वो स्थिति होती है जब मांग लगातार बढ़ती जाती है वस्तुओं की। तो किसी भी तरह से सरकार को प्रोत्साहित करना चाहिए लोगों को कि वो बचत करें, विनियोग करें। अगर वो ऐसा करते हैं तो उनकी आय का एक बड़ा हिस्सा विनियोग में चला जाएगा, बचत में चला जाएगा और फिर से उनके हाथ में जो क्रय शक्ति है वो कम हो जाएगी, जिससे मांग को नियंत्रित किया जा सकेगा।
अगला एक कार्य यहाँ ये भी किया जा सकता है कि मजदूरी बंधन इस इसको अपनाया जा सकता है। इसके अंतर्गत कीन्स ने अपनी विचारधारा प्रस्तुत की है कि अतिरिक्त आय जो मजदूरों की हो रही है या उनकी मजदूरी में जो वृद्धि हो रही है उस पर रोक लगाई जाए। या फिर उन्होंने ये भी कहा है कि कम से कम तब तक तो ज़रूर रोक लगाई जाए जब तक उत्पादन में वृद्धि नहीं होती। यानी कि अगर मजदूरों के कारण उत्पादन में वृद्धि होती है तब तो उनको उनकी जो मजदूरी है उसमें अतिरिक्त या उनको उनकी मजदूरी को बढ़ाया जाना चाहिए। लेकिन जब तक उत्पादन में वृद्धि नहीं होती तब तक उनकी मजदूरी को उतना ही रखा जाए, बढ़ाया नहीं जाए। एक तो बात ये कि अगर उनकी मजदूरी को बढ़ा दिया जाएगा तो फिर उनकी आय बढ़ जाएगी। अब उस बढ़ी हुई आय से वो अतिरिक्त मांग करेंगे और वस्तुओं की मांग करेंगे। प्रोडक्शन उतना है नहीं, पूर्ति पहले से ही कम है तो फिर से अतिरिक्त मांग की समस्या उत्पन्न होगी। दूसरी ये बात कि उत्पादन किया कैसे जाए, जबकि पहले से ही जितने साधन है, क्योंकि हम पूर्ण रोजगार की अवस्था में चल रहे हैं, पहले से ही जितने साधन हैं उनको हम नियोजित कर कर चुके हैं, टेक्निक जितनी थी सब हम अप्लाई कर चुके हैं, तो उत्पादन और अधिक बढ़ाने का तो प्रश्न ही नहीं उठता। तो यहाँ पर ये जो समस्या है उसको आ, समाप्त करने के लिए, नियंत्रित करने के लिए एक उपाय यही अपनाया जा सकता है कि मजदूरी में किसी प्रकार की अतिरिक्त वृद्धि को रोक दिया जाए। एक काम यहाँ पर यह भी किया जा सकता है कि उत्पादन में वृद्धि का कुछ तो प्रयास किया जाना चाहिए। हालाँकि हम पूर्ण रोजगार की बात कर रहे हैं, पूर्ण रोजगार की स्थिति में हैं हम, आ, लेकिन फिर भी जो बन पाए, चाहे एक्स्ट्रा हम टेक्निक लगाकर, चाहे हम उद्योगों की इकाई में विस्तार करके, किसी भी तरह से उत्पादन वृद्धि का एक प्रयास करते रहना चाहिए। और साथ ही साथ मूल्य नियंत्रण एक बहुत बड़ा हथियार साबित होगा ऐसी कंडीशन में जब अधिक मांग की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तो ये किया जा सकता है कि जो अनिवार्य आवश्यकताओं की वस्तुएँ हैं, जैसे रोटी, कपड़ा और मकान, चिकित्सा, शिक्षा, इन सब चीज़ों को के मूल्य को नियंत्रित करके बाकी जो अतिरिक्त वस्तुएँ हैं जो विलासिता या आरामदायक वस्तुओं के अंतर्गत आती है, उनके मूल्य में वृद्धि की जा सकती है। यानी कि वस्तुओं का उनकी आवश्यकता के अनुसार कुछ ऐसा मूल्य का समायोजन करना कि बहुत अतिरिक्त आर्थिक भार भी ना पड़े लोगों पर और अतिरिक्त मांग की समस्या को नियंत्रित भी किया जा सके। तो ये तो बात की हमने राजकोषीय मांग की, हमने देखा कि मौद्रिक और राजकोषीय जो उपाय है वो कैसे अतिरिक्त मांग को नियंत्रित करेंगे। तीसरा, अगर हम अन्य उपायों की बात करें तो एक काम हम ये कर सकते हैं कि आयात में हम वृद्धि कर दें और निर्यात में कमी कर दें।
आयात में वृद्धि करेंगे तो बहुत सारी ऐसी उन वस्तुओं का भी हम उत्पादन कर पाएँगे जिनका प्रोडक्शन हमारे देश में पर्याप्त मात्रा में नहीं हो पा रहा है, यानी कि जितने डिमांड है उतना प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर हम उसको आयात करके उसका यूज़ करें। निर्यात पे रोक लगा दे, ये भी एक कंडीशन हो सकती है कि हमने देखा कि निर्यात एक कारण बनता है अतिरिक्त मांग का, तो अतिरिक्त मांग की समस्या को रोकने के लिए हम निर्यात को ही रोक दें। दूसरा एक काम हम कर सकते हैं कि उचित विनियोग की नीति, विनियोग के लिए हम अच्छी नीतियाँ बनाएं, उद्योगों को, उत्पादन इकाइयों को प्रोत्साहित करें, ऋण वगैरह की जो बहुत सारे कंडीशन है उनको थोड़ा सा शिथिल करें, उदारीकरण को भी इसमें हम शामिल करें। कुछ नीतियाँ ऐसी बनाएं जिससे औद्योगिक इकाइयों का विस्तार हो सके ताकि उत्पादन किसी भी तरह से बढ़ सके और अतिरिक्त मांग को वो नियंत्रित कर सके। एक उपाय यहाँ ये भी अपनाया जा सकता है कि मूल्यों में थोड़ी सी सहायता की जा सकती है, यानी कि सरकार अगर चाहे तो जैसे कि हमने देखा कि अलग-अलग तरह की वस्तुओं के मूल्यों को नियंत्रित करती है, उसी तरह सरकार अगर चाहे तो कुछ वस्तुओं के मूल्यों का निर्धारण अपने नियंत्रण में कर सकती है, अपने आधार पर निर्धारित कर सकती है, जिससे अतिरिक्त मांग की समस्या ही ना उत्पन्न हो। तो कुल मिलाकर इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि कैसी कौन-कौन सी दशाएँ हैं जिसमें आ, मांग जो है वो बहुत अधिक बढ़ जाती है पूर्ति से। हमने मांग और पूर्ति के बीच के डिस्टेंस को देखा कि आ, क्यों, आ, हमने ये भी देखा कि क्यों ऐसे होता है, क्या कारण है कि मांग बहुत अधिक बढ़ी हुई होती है और उत्पादन के जो साधन हैं उनको पूरा का पूरा लगा देने पर आ, जितना भी हम टेक्निक लगा सकते थे, जो भी हम कर सकते थे, सब कुछ सारे उपाय कर देने पर पूर्ण रोजगार की स्थिति प्राप्त कर लेने के बाद भी मांग जो है वो बढ़ी रहती है। किस तरह से उसको हम नियंत्रित कर सकते हैं इसके बारे भी हम में भी हमने जाना। लेकिन ये जो समस्या है ये केवल अतिरिक्त मांग या अधिक की मांग की ही नहीं है, कई बार ये पलट जाती है, विपरीत स्थिति हो जाती है। कई बार ऐसा भी होता है कि सप्लाई बहुत अधिक हो जाती है, पूर्ति बहुत अधिक हो जाती है और मांग कम हो जाती है। तो हम अपने आने वाले अध्याय में पढ़ेंगे कि किस प्रकार अत्यधिक मांग की जो समस्या है वो कई बार पलटकर आभावी मांग में भी परिवर्तित हो जाती है।